क्या बात है कभी जी क्या बात है कभी जी कि बैठे बैठे जो बातों से काम चलाते हैं वो भी मेरी देख तरक्की जिया जलाते हैं और फूकोगे पर मेरी लौको बुझा न पाओगे हम आधी को न्योता देकर दिया जलाते हैं हम आधी को न्योता देकर दिया जलाते हैं और दोस्तों आज हमारे बीच में जो कभी आ रहे हैं जो साहित्यकार आ रहे हैं जो रचनक कार आ रहे हैं वो सब वैसे हैं जोनों ने आंधियों और तूपानों के बीच में साहित्यका दिया जला रखा है वो सब मेरे बहुत प्रिये हैं क्योंकि वो मेरे संगल्स के साथी हैं और आज नोने साहित्यके छेत्र में बहुत उचा मुकाम हासिल कर लिया है तो आईए आपकी मुलाकात कराते हैं अपने दोस्तों से, अपने मित्रों से, अपने कवियों से और अपने रचनकारों से हमारे बीच में गाजियावाद से वीरस की कविताओं का एक योवास्वर आया है जो की बहुत अधुत कावे पाठ करता है तो आईए मुलाकात करते हैं स्वदेश यादावजी से हमारे बीच में दिल्ली से चलकर एक गीतों और गजमों की मधुर मुस्कान आई हुई है और उसका नाम होता है, उस कवित्री का नाम होता है मुस्कान माधुरी हमारे बीच में कानपुर की धर्की से चलकर गीत और गजल का एक ऐसा सितारा आया हुआ है जिसने बहुत कम समय में साहित के छेत में बहुत उचा मुकाम हासिल कर लिया है और उसका नाम होता है आशीस प्रकास आईए दोस्तों अब शुरुवात करते हैं वीर रस के उस युवा रचनाकार से उस देश की बात करने वाले विशेस रचनाकार का नाम होता है सौदेश आदाओ तो आईए आपकी घंगोर तालियों के दीच में मैं आमंद्यत करने जा रहा हूँ सौदेश यादाओ जी को सरप्रथम पारस चैनल के समस्ट्रोताओं को प्रणाम निवेदित करता हूँ बड़े भीया राहुल जैन जी जिनके आदेश पर आप सभी के समक्ष यहाँ पर उपस्थित हुआ हो बड़े भीया का आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने मुझे यहाँ पर आने का सौवसर प्राप्त कराया बहुत-बहुत धनेवाद भीया चुकि समय की अपनी एक सीमा है और बहुत अधिक समय मेरे पास है नहीं तो मैं चाहता हूँ कि सीधे-सीधे जिस कारे के लिए हम पर आमंत्रित किया गया हूँ पारस चैनल की समस्ट्रीम को साधुवाद देते हुए मैं स अधर्म के संस्कारेवं संस्कृति को आप तक पहुचाता रहा है तो मैं भी आपके बीच में परिभाशित करना चाहता हूँ कैसे होते हैं जैन समाज के लोग क्या क्रतित तो क्या व्यक्तित तो उनका होता है चार पंक्तिव में परिभाशित करने की कोशिस करता हूँ का नीचा कभी नाम नहीं करते और वक्त पढ़ने पे हां दिखाते निजवीरता भी मा का दूध कभी बदनाम नहीं करते और शर्म से जुकाना पड़े कि शर्म से जुकाना पड़े सीष कभी मा के आगे जैनियों के लाल ऐसा काम नहीं करते और समय पढ़ने पे कटवाते नि नहीं करते हैं बहुत बहुत धनेवाद बहुत मन से आप लोग सुन रहे हैं बहुत बहुत आभार और कुछ एक पंक्तियां और आपके बीच में रखने की कोशिश करता हूँ चुछ कि मैं खुद भी युवा हूँ और तमाम युवा वर्ग मुझे यहाँ पर टीवी चैनल्स के माध्यम से एवं आप सभी लोग जो सुन रहे हैं आप तक कुछ एक पंक्तियां पहुचाना चाहता हूँ युवाओं का प्रतिनिधित्तो करना चाहता हूँ कैसा होता है भारत वर्ष का युवाद कि अगर परखोगे तो कुंदन साही इमान निकलेगा कि अगर परखोगे तो कुंदन साही इमान निकलेगा हिर्दय में कुछ बड़ा करने का भी अर्मान निकलेगा और मेरी पीड़ी के ये लड़के कि मेरी पीड़ी के ये लड़के भले कितने भी हो मॉडन अगर चीरें गई ये सीना तो हिंदोस्तान निकलेगा बहुत बहुत धन्यवाद और चार पंक्तियां और देखेगा यहीं से कि भले ही रंग मस्ती का घुला हर बात में होगा वतन दिल में तिरंगा हाथ में होगा बहुत बहुत धन्यवाद और आप लोगों के बीच में कुछ एक पंक्तियां और निवेदित करना चाहता हूं जैसे सुन रहे हैं ऐसी प्रकार से सुनिएगा ऐसे ही आपका आशिरवाद मिले चार पंक्तियां बेटियों को समर्पित करना चाहता हूं कैसी होती है भारत वर्ष की बेटियां कि बेटियों पे प्रतिबंध चाहे जितने लगे हूं नवस्वपन फिर भी सजाती रही बेटियां और खेल का मैदान या कि राजनीत काहो शित्र नए कीरतिमान भी बनाती रही बेटियां और बेटियों ने युद्ध से भी हाथ नहीं खीचे कभी के बेटियों ने युद्ध से भी हाथ नहीं खीचे कभी राष्ट्र स्वाभिमान को बढ़ाती रही बेटियां बेटियां ही जलकारी और हाडा रानी बनी निजशीष काट के चढ़ाती रही बेटियां और दोस्तो अंत में चार पंक्तियां और निवेदित करना चाहता हूँ भारत वर्ष के जितने भी लोग हैं सभी की तरफ से एक प्रतिग्या लेता हूँ आपके समक्ष पंक्तियान वेदित करता हूं सुईकार कीजिएगा सागर भाई वाह मंद कर देंगे हम और भारती पे आख जो उठाई जाएगी तो उस आख को सदा के लिए बंद कर देंगे हम जब एक वीरस का कभी कावेपाठ करने आए और उसकी कविता में शहीदों की बात ना हो जिन्होंने मा भारती की गुलामी की बेडियों को काटा तो लगता है कि को शदूरा पंसा रह गया मैं क्रांतिकारियों से जोडने की कोशिश करता हूं और क्रांतिकारियों में सब प्रथम जो नाम हमें याद आता है चंद्र शेखर आजाद उन से जोडने की कोशिश करता हूं आप सभी लोग भली भाती जानते हैं कि चंद्र शेखर आजाद को कोई भी गोली चल्शे कर आजात को घायल क्यों नहीं कर सकी पंत्यन विद करता हूं देखें कि शौर्य और साहस की बात जब भी उठेगी तब तब याद आएंगी वही कहानिया और मा तु भारती की रक्षा है तु मा के लाडलोंने होम कर डाली चढ़ती हुई जवानिया और शेखर का सीना नहीं चीरने की हिम्मत थी अंगरेजी गोली ठोकती रही सलामिया अज़े पासिवा नहीं चीरने की हिम्मत थी अंगरेजी गोली ठोकती रही सलामिया बहुत बहुत भुद्धाबाद दोस्तों ये थे सदेश यादो जी जो कि अपने ओजस्वी वानी से आपके हिड़े में देश प्रेम की भावना को प्रगाड कर रहे थे जब आपने इतनी ओजस्वी कविताएं सुन ही ली हैं तो आईए हम भी अपने ओजस्वी वानी से कहते हैं क्या बात है कवी जी तो आखिये दोस्तों अब मैं बुलाने जा रहा हूँ उस विशेस कवित्री को जो अपनी मधूर मुसकान के साथ जब गीतों और गजस्वों के पकवान परोस्ती है तो सुनने वालों के हिदय में दिल में चासनी सी घुल जाती है और उस मधुर मुस्कान वाली कवित्री का नाम होता है मुस्कान माधुरी तो आईए मैं मुस्कान माधुरी जी को अपनी चार पंक्तियों से आमंतित करता हूँ एक बार तो दस्तक देतू मेरे दिल के तारों पर पिर अपने ही किस्से होगे अगले दिन अख़वारों पर और आपका दरिया पार करूँ जो नजर की ठंड़क मिल जाए प्रेन की सुन्दर गाठा लिख दूं मैं भी फिर अंगारों पर और प्रेम की सुन्दर गाथा लिख दूं मैं भी फिर अंगारों पर तो आईए प्रेम की गाथा लिखने के लिए मैं आमन्तित करता हूँ आपकी जोरदार तालियों के बीच में मुसकान माधुरी जी को जो जो जोडने का प्यास करती हूं अपने चार पंक्तियों से अपने नाम की चार पंक्ति उसे आपके साथ जुड़ती हूं लेखेगा सागत तुलसी ना मीरा ना रस खान हूं मैं ना तुलसी ना मीरा ना रस खान हूं गीत गजलों की छोटी से पहचान हूं गम कोई सामने मेरे टिकता नही हर घड़ी मुस्कुराती हूं मुस्कान हूं चार पंग्तियां इसी अंदास की और आप सब के सामने लखाएंगे जी स्वागत है गीत गजलों से ये शाम महकाओंगी धरकन चाहतों की भी धरकाओंगी तुम मिटाना सकोगे मेरी दासतां तुम मिटाना सकोगे मेरी दास्ता मैं हूँ मुसे कान लहजे में बस जाओं मैं हूँ मुसे कान लहजे में बस जाओं बहुत सुन्दर मुसकान जी जी आगे देखेगा सागत है सागत है तेरी ये आखे हरम है और काबा है जबी यार काफिर होगा जिसने दर तेरा चूमा नहीं जब से देखा है तुम्हें तो दूसरा देखा नहीं वाह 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 तुम्हें तो दूसरा देखा नहीं अगला शिर्बत वरे खाज साब सब के सामने जबी तो होता नहीं जब से देखा है तुम्हें तो दूसरा देखा नहीं अगला शिर्बत देखेगा जब कभी मांगा है रब से बस तुझे मांगा सदा एक वो रब है के इतना भी मुझे देता नहीं जब से देखा है तुम्हें तो दूसरा देखा नहीं एक शिर्बत और अंतिम मक्ताब सब के सामने लगती हूं देखेगा छोड़े कर पर देश की तू नौकरी अब आभी जा जैसे रखेगा रहूंगी कुछ मेरा खरचा नहीं जब से देखा है तुम्हें तो दूसरा देखा नहीं मक्ताब की और अपनी ज़गा दोंगी देखेगा ये मेरी मुसकान वासू गम खुशी सब कुछ तेरा ये मेरी मुसकान वासू गम खुशी सब कुछ तेरा तेरी बाहों में है मरना विन तेरे जीना नहीं जब से देखा है तुम्हें तो दूसरा देखा नहीं बहुत संदर मुसकान जी बहुत संदर बहुत संदर बहुत संदर क्या बहतरीन प्रस्तुति दी है मुसकान माधुई जी ने तो आएए हम भी अपनी मधुर मुसकान के साथ कहते हैं क्या बात है कभी जी क्या बात है कभी जी तो आईए दोस्तों, अब मैं बुलाने जा रहा हूँ अपने उस परम मित्र को, कि जिस मित्र पर माशारदे की विशेस कृपा है, माशारदे का विशेस आशीस जिसे प्राप्त है, और उसी आशीस की च्छाँ में वो अपने साहित्तिका प्रकाश पुरी दुनिया में बिख जोड़ार तालियों के बीच में आमंतित करने जा रहा हूँ आशीश प्रकाश जी को इसके बारे में मैं इसी नाम के साथ आप सब के बीच में क्यूं आया क्योंकि फैल के जब दो बुजाएं सूर को लेती जकड विश ग्रहन का लेता पूरी प्रत्वी को जबरन पकड फिर भी पलभर बाद फिर भी पलभर बाद बस अंदकार चट जाना ही है और आज हम जिस माहौल में हैं दोस्तों आज करोना के इस काल में कहीं न कहीं विशमताएं जो सब के सामने आ रही हैं उस जगे मुझे लगता है कि ये पंग्तियां बहुत सार्थक हैं जब मैं आगे की पंग्तियां पढ़ता हूं और कहता हूं कि जीत से पहले कभी ना सबों का मान है और हार का जो मुख न देखे वो भी क्या इंसान है हार का जो मुख न देखे वो भी क्या इंसान है मृत प्रयासों के शवों को मृत प्रयासों के शवों को फिर भी दफनाना ही है हो घना जितना अंधिरा प्रकाश दौाना ही है बहुत सुनर भाई बहुत आरे ऐसे प्रियजन जिनकों हमने होया या जिनों ने अपने जिनका प्रुचसाहन इन दिनों घटा मैं उनके लिए जिन्दीगी के मरहलों से निकाल के गजल जरूर पढ़ना चाहूंगा गजल आपको जिन्दीगी के उन उन तमाम मरहलों तक ले जाएगी उन तमाम सिच्योशन तक ले जाएगी जहां पे आपको लगता है कि आगे बढ़ें या पीछे आएगी तब मैं कहता हूँ कि समंदर का किसी भी प्यास से वादा नहीं होता है पर दरिया उसी के पास जो प्यासा नहीं होता वाँ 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 नहीं होता ना लोटो आधे रस्तों से युही ठक कर जरा सुन लो जब मेरी और डॉक्टर राहूल जैन साहब की मित्रता की शुरुआत हुई हमने भी एक स्ट्रगल शुरू करी आज राहूल जिस जगह पे हैं आज जो एक बहु आयामी एक कारकरम आप सब के सामने लेकर आ रहे हैं तब मैं उनका उधारण देते हुए आप लोगों से शेर पढ़ता हूँ ना लोटो आधे रस्तों से युही ठक कर जरा सुन लो सफर मन्जिल का तालिब है ये कमजादा नहीं होता समंदर का किसी की प्यास से वादा नहीं होता दोस्तों आप जब भी डॉक्र राहुल जैन की तरफ देखेंगे या उनसे एक छोटे कवी मेरे को जब देखेंगे हम लोग की जिन्दिगी की जो भी मुश्किले आई हैं हमने उनको जिस तरह पार किया है लेकिन इसमें हुनर का होना बहुत जरूरी आज मेरे से छोटे भाई आते हैं मुझसे पूछते हैं क्या करना है है शोहरत वो किला जिसमें हुनर की सीड़ियां भी है वहाँ जाने का कोई चोर दर्वाजा नहीं होता समंदर का किसी की प्यास से वादा नहीं होता मुझे देखा जिन्होंने मन्जिलों पे रश्क रखते थे चोधवी को रश्क के मारे बुरा कहने लगे अरे कुछ दिनों से चांद को तारे बुरा कहने लगे मन्जिले थी दूर और धीमा था अपना काफिला मैं चला जो तेज तो सारे बुरा कहने लगे मुझे देखा जिन्होंने मन्जिलों पे रश्क रखते थे मुझे देखा जिन्होंने मन्जिलों पे रश्क रखते थे उन्हें पैरों के च्छालों का तो अंदाजा नहीं होता समंदर का किसी की प्यास से वादा नहीं होता है परदरिया उसी के पास जो प्यासा नहीं होता बहुत बहुत शुखिया, बहुत बहुत शुंदर कि काल के समक्ष ताने वक्ष सीमारक्ष है तू सुप्त होती देशी की जवानी बने जाईए धर्म रास्ट प्रेम सब अपना पराया जानो अपके समक्ष कोई कर खुलने लगे तो सूत पुत्र कर्ण जैसे दानी बन जाईए अप पोरस सुभा से ही तो हिंद में महान हुए आप आज से ही हिंदुस तानी बन जाईए महोबत का मैं शायर हूँ यही पैगाम लाया हूँ बहकते दिन महकती शाम छलकते जाम लाया हूँ महोबत होती क्या नीरज मेरे यारों ने जब पूछा मैं खामोश होटों पर तेरा ही नाम लाया हूँ मैं खामोश होटों पर तेरा ही नाम लाया हूँ आएए दोस्तो अब चलने का समय हो गया है कारिकरम को समाप्त करने का समय हो गया है तो आएए दोस्तो अगले हबते फिर हम आपसे मुलाकात करेंगे इसी समय इसी जगह अगले हबते फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए जय जिनेंडर क्या बात है क्या बात है कभी जी